दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपने अपने iPhone में app lock लगा रखा है, किसी भी ऐप पर लगाया हो, अब आप उसको हटाना चाहते हैं ताकि आप वो ऐप खोलें तो आपसे लॉक ना मांगे, डायरेक्टली खुल जाए, तो ये कैसे करेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको अपने फोन में एक ऐप होगा, ढूंढ लेना है शॉर्टकट्स नाम से। ओके, ना मिले तो लिख करके यहां पर सर्च कर लीजिएगा, इसको ओपन कर लीजिए। इसको ओपन करते ही इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहां पर नीचे एक ऑटोमेशन का ऑप्शन आपको दिखाएगा, आप इस पे क्लिक करिए। अब इस पे क्लिक करते ही जिस जिस ऐप पर आपने app lock लगा रखा होगा वो इस टाइप से यहां पर आपको दिखाएगा। ओके, अब आपको करना क्या है, अगर आपने अलग-अलग लगा रखा होगा ऑटोमेशन क्रिएट करके तो इस टाइप से दिखा रहा होगा। ओके, तो अब जिस भी अगर इस टाइप से लगाया है तो जिस भी ऐप से आपको app lock हटाना है उसको करना क्या है, जैसे इंस्टाग्राम से हटाना है तो ये साइड में स्क्रॉल करिए, मतलब साइड में स्वाइप करिए और यहाँ पे डिलीट का बटन दिखेगा, इस पे क्लिक करिए, ये डिलीट हो जाएगा। इसी टाइप से जिस जिस ऐप का हटाना हो आपको app lock, आप साइड में स्क्रॉल कर दीजिए इस टाइप से, ओके, डिलीट हो जाएगा। या फिर हल्का सा स्क्रॉल करिए और यहाँ पे डिलीट पे क्लिक करिए तो ये हट जाएगा। अब अगर आपने एक ही ऑटोमेशन में बहुत सारे ऐप्स से लॉक, ऐप पर लॉक लगा रखा है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे फॉर एग्जांपल हम दिखा देते हैं आपको, जैसे एक ही मान लेते हैं, एक ही ऑटोमेशन आपने क्रिएट किया है इस टाइप से, उसी में सारे ऐप का लॉक लगा है, तो आप क्या करेंगे हटाने के लिए इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो ये इस टाइप से दिखाएगा, ठीक है, ऐप्स कितने आपने सेलेक्ट किए होंगे, यहाँ पे आप क्लिक करिए। यहाँ पे ऐप के सामने इस टाइप से दिखाएगा एनी ऑफ जितने भी ऐप्स आपने सेलेक्ट किए होंगे, तो आप उस पर क्लिक करिए। तो यहाँ पे जिस जिस ऐप का लॉक हटाना है उसको इस टाइप से क्लिक करके अनसेलेक्ट कर दीजिए, सभी का हटाना है तो सभी को अनसेलेक्ट कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे डन पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे डन पे क्लिक कर देंगे तो उन ऐप से लॉक हट जाएगा। अब अगर सभी का ही हटाना था आपको तो आप वहां पर ना जाइए, चाहिए तो डायरेक्टली साइड में स्क्रॉल कर दीजिए, डिलीट हो जाएगा और आपके सभी ऐप से app lock हट जाएगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज देखने के लिए।